Hello everyone, welcome back to Medicolozy Nursing Services. आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services पे फिर से स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा अपडेट रहने वाला है वो खासकर नर्सिंग स्टूडेंट्स के लिए रहने वाला है। जो बच्चे सरकारी गवर्नमेंट कॉलेज से अपना बीएससी नर्सिंग या जीएनएम नर्सिंग करना चाहते हैं वो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोग अपने परिवार के छः से सात लाख रुपए बचा सकते हो बीएससी नर्सिंग या जीएनएम नर्सिंग को गवर्नमेंट कॉलेज से करके। तो यदि आप में ऐसा जुनून है कि अपने परिवार के लिए कुछ कर सकते हो तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना और अपने ऐसे फ्रेंड को ज़रूर शेयर करना कि जो कि आर्थिक स्थिति से कमज़ोर है और नर्सिंग करना चाहती है तो उसको ज़रूर से ज़रूर ये वीडियो सेंड करना। हर एक जानकारी मैं वीडियो के माध्यम से आगे सब कवर करने वाला हूँ, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, कहाँ से study करना है, कैसे study करना है, कौन-कौन कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, इसका लास्ट डेट क्या रहने वाला है, हर एक छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी जानकारी आपके साथ Medicolozy Nursing Services कवर करेंगे। तो चैनल को आप पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नर्सिंग प्रोफेशन से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको Medicolozy Nursing Services प्रोवाइड करवाते हैं, तो अप टू डेट रहने के लिए चैनल पे बने रहिएगा। चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हमारी अपडेट की ओर। सबसे पहले आपको यदि आपने इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन चाहिए तो आप Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल पे आके इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन को गेन कर सकते हो, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं MPESB की तरफ से प्री जो आपका प्री नर्सिंग टेस्ट होता है या जनरल नर्सिंग टेस्ट होता है, जिसको हम PNST, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, PNST या GNST बोलते हैं। जिन बच्चों ने पहले भी एग्ज़ाम दिया है और जो बच्चे ट्वेल्थ पास आउट है, बायोलॉजी से ट्वेल्थ पास आउट है या अदर सब्जेक्ट से पास आउट है, वो लोग भी इस फॉर्म को क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अब फॉर्म की जानकारी कहाँ से मिलेगी, तो आपको स्क्रीन पर जो इंटरफेस दिखाई दे रहा होगा ये MPESB का ऑफिशियली वेबसाइट आपको देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे ही आप इसकी ऑफिशियली वेबसाइट को विजिट करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होके आ जाता है, जैसा आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। यदि आप इंग्लिश लैंग्वेज में कंफर्टेबल है तो आप इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट कीजिएगा, यदि आप हिंदी लैंग्वेज में से कंफर्टेबल है तो आप हिंदी लैंग्वेज को कंफर्ट में सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। देन आपके सामने इसका इंटरफेस ओपन होके आ जाता है, जैसा आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। हालांकि यहाँ पे एक विंडो के तौर पे आपको online application form pre nursing test, ठीक है, 2024 और जनरल नर्सिंग एवं मिडवाइफरी ट्रेनिंग सिलेक्शन टेस्ट, ठीक है, 2024 फॉर्म स्टार्टेड यहाँ पे दिखाई दे रहा हो, ठीक है। और ये जो जानकारी है वो 31 तारीख को ही अपडेट हुई है स्टूडेंट, ठीक है। कब हुई है? 31 तारीख को ही यहाँ पे अपडेट की गई है और आज आपकी डेट है, आपको 31 तारीख ही यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इतने इस तरीके से आप समझ सकते हो कि आपको जो Medicolozy Nursing Services information provide करवाते हैं रिगार्डिंग टू नर्सिंग प्रोफेशन, वो बिल्कुल सटीक और अपडेटेड रहती है, ठीक है। तो हम इसका जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है वो यहाँ से एग्ज़ाम जो यहाँ रूल बुक है इस पर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। सिंपल सा आपको स्क्रॉल करना है, ठीक है। आपको फर्स्ट में ही 2000 एंट्रेंस टेस्ट के नाम से चीज़ें देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अभी जहाँ पे लिखा हुआ है आपको pre nursing selection test PNST, ठीक है, जिसको हम PNST बोलते हैं, ठीक है, जिसमें आपको बीएससी नर्सिंग करने को मिलेगा और जो एक GNST होता है इसमें आपको जनरल नर्सिंग करने को मिलेगा, ठीक है। तो आइए स्टूडेंट्स हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं और डाउनलोड करने के बाद इसमें क्या-क्या आपके लिए जानकारी देने वाली है हर एक जानकारी आपके साथ कवर करेंगे, ठीक है। एग्ज़ाम डेट कब होगी, ठीक है, ये भी बताएंगे और सिलेबस क्या-क्या है वो भी बताएंगे और कैसे आवेदन करना है वो भी बताएंगे। और किसी भी स्टूडेंट्स को यदि इसका फॉर्म फिल करवाना है तो वो Medicolozy Nursing Services से कॉन्टेक्ट करके अपने फॉर्म को फिल करवा सकता है। लंबी लंबी लाइनें लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको शॉप पे, ओनली नाइन सेवन, ठीक है, आपको मैं कॉल पे यहाँ पे बता देता हूँ, nine seven five four five seven three two nine two, ठीक है, इस फ़ोन नंबर पे आपको कॉल करना है और आपका फॉर्म है जो घर बैठे ही यहाँ पे फिल कर दिया जाएगा, ठीक है। Nursing Officer द्वारा आपका फॉर्म फिल किया जाएगा। तो फॉर्म में आगे कोई भी आपको एरर या फिर कोई admit card regarding issue face करना नहीं पड़ेंगे, ठीक है। तो ये आपके लिए एक एडिशनल पॉइंट है कि आपका जो फॉर्म है वो Nursing Officer द्वारा ही फिल किया जाएगा, ठीक है। चलिए एडवर्टाइजमेंट को रीड कर लेते हैं स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट है वो कर्मचारी चयन मंडल मंडल भोपाल की तरफ से निकल के आया हुआ है, जिसमें प्री PNST और GNST 2024 के रिगार्डिंग चीज़ें मेंशन की गई है, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन है, ठीक है। आप भरने की आरंभ तिथि कब से हो गई है, तो इकतीस सात दो हज़ार चौबीस से लेके तो चौदह आठ दो हज़ार चौबीस तक आप इस फॉर्म को क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स, अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। आपको डेट जरूर याद रखना है क्योंकि स्टूडेंट्स बच्चे लास्ट में ही फॉर्म को अप्लाई करते हैं, ठीक है। आवेदन की संशोधन तिथि क्या है, इकतीस से लेके तो आप उन्नीस तारीख तक आवेदन में कुछ भी संशोधन होता है वो यहाँ पे चेक कर पाएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ में आपको यहाँ पे डिटेल में बता रहे हैं कि जो परीक्षा की तिथि है वो कब है, तो परीक्षा आपकी कब हो सकती है, चार एवं पाँच सितंबर दो हज़ार चौबीस बुधवार या गुरुवार को आपकी टेंटेटिव डेट यहाँ पे उन्होंने फिक्स्ड कर दी है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपनी चीज़ें कंफर्म करवा सकते हैं। और यहाँ पे फीस मेंशन की है चार सौ रुपये अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है और अनुसूचित जाति, ठीक है, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए दो सौ रुपये रखा है, ठीक है। और दो चार सौ रुपये के प्लस में आपको छः सौ रुपये आपका एक्स्ट्रा में चार्ज लगता है, ठीक है, ऑनलाइन कियोस्क के माध्यम से, और बीस रुपये लगता है। तो इसको आप प्लस लेके ही चलना है, ठीक है, ठीक है। तो ये चीज़ आपके सामने हो गई, ठीक है। ऑनलाइन परीक्षा की पद्धति सारणी समय आपको बता दिया गया है कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो दो, दो शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए ये तो हो गया आपके रिगार्डिंग कि भैया आपको पता चल गया है कि आपका यहाँ पे PNST का और GNST के फॉर्म अप्लाई होने चालू हो गए हैं, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट चीज़ें क्या देखने वाली है, अभ्यर्थी का आधार पंजीयन अनिवार्य। देखो अब आपके पास डॉक्यूमेंट्स क्या क्या आपको चाहिए हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ स्टूडेंट्स कि आपके पास आपका एक आधार कार्ड ज़रूर होना चाहिए। आधार कार्ड नहीं होगा और आपका आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर अपडेट नहीं होगा तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। मैंडेटरी है आपको इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए कि आपके पास आपका आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ें आप दिमाग में बिठा लीजिए, ठीक है। ई आधार होना चाहिए, जैसे यहाँ पे मेंशन किया गया है, परीक्षा में प्रवेश के समय परीक्षा के दौरान बहुस्थिति बायोमेट्रिक सत्यापन अनिवार्य, ठीक है, इसीलिए बोलता हूँ, ठीक है। इस, इस प्रकार की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए हम बात करेंगे हम नेक्स्ट अपडेट के साथ कि परीक्षा का काटी, ये तो आपकी चीज़ें हैं। यदि किसी को ये पीडीएफ चाहिए तो वो Medicolozy Nursing Services से कांटेक्ट करके अपनी ये पीडीएफ को डाउनलोड कर सकता है, ठीक है। सबसे पहले बता देता हूँ कि जिन बच्चों को नहीं पता होता है कि PNST क्या होता है, तो PNST होता है प्री नर्सिंग टेस्ट, ठीक है, जिसमें आपको बीएससी नर्सिंग करने को मिलेगा और बीएससी नर्सिंग में आपको चार साल का कोर्स करने को मिलेगा, ठीक है, जिसमें आप क्या कर सकते हो कि चार साल का कोर्स मिलेगा, ठीक है। और जैसा मैंने आपको वीडियो में बताया था कि भाई आप अपने, अपने परिवार के सात से आठ लाख रुपये भी बचा सकते हो, ठीक है। यदि आप मैं बात करूँ प्राइवेट कॉलेज में यदि आप बीएससी नर्सिंग करने जाते हो तो एक लाख रुपए से ज़्यादा फ़ी आपका यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। प्लस में क्या आपका इनरोलमेंट चार्ज लगेगा, ठीक है, एस एन ए फीस लगेगा और भी अदर एक्टिविटीज़ का फ़ीस लिया जाता है, ठीक है। तो चार साल तक अभी यदि आप इस कोर्स को करते हो तो छः से सात लाख रुपए लग जाता है, ठीक है। साथ में आपका एकोमोडेशन फ़ीस भी तो लगेगा, तो वो कहाँ जाएगा, तो आप थिंक करिए, ठीक है। यदि आप एक फीमेल कैंडिडेट हैं और आपने ट्वेल्थ से बायोलॉजी किया है और आप अपने नर्सिंग करने का आपने सपना देखा है और गवर्नमेंट कॉलेज से देखा है, तो बिल्कुल ये वीडियो आप अभी के लिए है, आप सही प्लेटफॉर्म पर आए हुए हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपके लिए ही रहने वाली है, ठीक है। तो आप कुछ नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना आपको, बस ओनली आपको study करके, ठीक है, study करके अपने घर के छः से सात लाख रुपए आप बचा सकते हो और अपनी लाइफ को सेट कर सकते हो। क्योंकि जैसे आप इस आपका प्री नर्सिंग टेस्ट में सिलेक्शन हो जाता है, आपको जॉब मिल जाएगी, ठीक है, आपको परमानेंट जॉब मिल जाएगी एमपी गवर्नमेंट में, जिसका सैलरी आपको तीस हज़ार से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो सोच सकते हो कि आपके लिए कितना बेनिफिट है। आप आपको चार साल यदि आप देखो, आपको मैं सामने चीज़ें रखता हूँ, यदि आप चार साल तक प्राइवेट कॉलेज से बीएससी नर्सिंग करोगे ना, उसके बाद भी आपको एक एग्ज़ाम को क्लियर करना पड़ेगा गवर्नमेंट का, ठीक है, कोई सा भी एग्ज़ाम क्लियर करिए, ठीक है। बट आप PNST और GNST करोगे तो आपको एक ही बार एग्ज़ाम क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है, और उसके बाद आपको परमानेंट रेगुलर स्टाफ का जॉब यहाँ पे मिल जाएगा एमपी गवर्नमेंट में, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिसाइडेड करता है स्टूडेंट्स कि आपको अभी मेहनत करना है study के लिए या आपको चार साल चार पाँच लाख रुपए लगा के study करना है और उसके बाद भी कोई कंफर्म कंफर्मेशन नहीं है कि आपको जॉब मिल जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपके ऊपर ही छोड़ता हूँ, यदि आप समझदार हो तो कर लीजिएगा, बट मेरा सजेशन मानो तो आप यदि कहीं पे काम कर रहे हो, ठीक है, हॉस्पिटल में ड्यूटी आते हो, ठीक है, तो वो ड्यूटी को बिल्कुल छोड़ दीजिएगा। यदि आप अभी एक नर्सिंग स्टूडेंट हो, ठीक है, देखो उनके लिए भी बता देता हूँ जो नर्सिंग स्टूडेंट्स है अभी फ़िलहाल में जिनका फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर भी चल रहा है, यदि आप तक अभी तक आपका इनरोलमेंट नहीं हुआ है तो आज ही से वो कॉलेज में जाना बंद कर दीजिए और स्टडी में लग जाइए, क्योंकि ये आपके लिए सुनहरा मौका है अपने घर के और अपने सारे ड्रीम से पूरे कर सकते हो, ठीक है। और अपनी लाइफ आने वाली जो अपकमिंग लाइफ है उसको अच्छे से गेन कर सकते हो, ठीक है। चलिए ये तो हो गया कुछ एडिशनल चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ में देखो इसमें क्या क्या चीज़ें मैं डॉक्यूमेंट्स आप सभी लोगों के लिए बता देता हूँ। उम्मीद-, उम्मीदवार भारत का नागरिक होना चाहिए। बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु उम्मीदवार माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश में राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा परिषद भोपाल सीबीएसई तथा अन्य राज्यों के स्कूल में। इसमें देखो मैं आपको बता देता हूँ, एमपी बोर्ड वाला भी चल जाएगा, राज्य ओपन वाला भी स्टूडेंट चल जाएगा, ठीक है। और क्या क्या चलेगा, ठीक है, राज्य ओपन वाला भी चल जाएगा, सीबीएसई पैटर्न वाले भी बच्चे चल जाएंगे। बस कंडीशन क्या देखे रखिए, आपके पास ट्वेल्थ होना चाहिए और ट्वेल्थ आपका कौन सा होना चाहिए, भौतिक रसायन शास्त्र जीव विज्ञान से आपका कम से कम आपका पच्चा-, पैंतालीस परसेंट आपका यहाँ पे उत्तीर्ण होना चाहिए। अंग्रेजी एवं हिंदी पढ़ उत्तीर्ण रहेंगे, ठीक है। एस सी एस टी में पाँच प्रतिशत की छूट रहेगी, मतलब चालीस परसेंट भी यदि आपके आ रहे हैं एस सी या एस टी कैटेगरी से तो, तो भी आप इस फॉर्म को लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। मेन कैंडिडेट के लिए क्या है कि भाई आपके पास बायोलॉजी सब्जेक्ट और मैथ आपके पास होना चाहिए, ठीक है। ये तो हो गया आपकी चीज़ है, ठीक है। और नेक्स्ट चीज़ें क्या देखने को मिलेगी, तो नेक्स्ट चीज़ें क्या देखने को मिलेगी, अब बात कर लेते हैं हम कि जो भाई आपका आयु देखने को मिलेगा वो आयु कितना देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आयु सीमा की सबसे पहले बात करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ मैं पहले ही बता देता हूँ आप सभी लोगों के लिए, मध्य प्रदेश में कार्यरत कार्यकर्ताओं के लिए बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम में सीटों का आरक्षण मात्र शासकीय नर्सिंग परीक्षणों में लागू होगा, ठीक है। ये चीज़ें दिमाग में बिठा लीजिए। महिला आरक्षण का लाभ केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासियों को प्राप्त होगा, ठीक है। जो बच्चे कभी-कभी बच्चे क्या होते हैं कि अदर स्टेट वाले होते हैं वो फॉर्म को फिल कर देते हैं, फिर भी उन लोगों का सिलेक्शन हो जाता है, फिर उनके लिए चीज़ें सही नहीं होती। और जो आपकी आयु सीमा है, ठीक है, न्यून-, न्यूनतम आयु आपकी इकतीस साल तक है, ठीक है। तो भाई आप सोच सकते हो कि आपकी इकतीस साल तक आप इस फॉर्म को दे सकते हो, ठीक है। मान लीजिए आप कहीं भी कर रहे हो, आप बीएससी नर्सिंग या जीएनएम नर्सिंग या आपने कहीं भी एडमिशन ले रखा है, तो ये वीडियो देखने के बाद भाई आप लोगों के मन में एक ही चीज़ चलना चाहिए कि हमें गवर्नमेंट जॉब लेना है। और वो गवर्नमेंट जॉब स्टूडेंट्स आप ये ओनली सड़ा सा एग्ज़ाम है ये आपका, यदि आप अच्छे से study करोगे ना तो आपके लिए एग्ज़ाम इतना टफ नहीं है। ये एग्ज़ाम क्लियर करके आप गवर्नमेंट जॉब ले सकते हो, साल के महीने के तीन हज़ार रुपये भी मिलेंगे आपको, ठीक है। कितनी आपके तो बल्ले बल्ले हो जाएंगे। बस आपको आपका माइंड सेट करना है कि आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए या नहीं चाहिए। ट्वेल्थ के बाद से ही आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे आप सभी लोगों के सामने बता दी, ठीक है। एग्ज़ाम कब होगा ये भी बता दिया, ठीक है। और चयन कैसे होता है, तो चयन आप सभी लोगों को पता है कि चयन के लिए आपको एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना पड़ेगा, एग्ज़ाम देना पड़ेगा, उसके बाद आपकी सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी, ठीक है। मैं कट ऑफ का बात कर लूँ तो कट ऑफ आप सभी लोगों के लिए जनरल कैटेगरी के लिए और के लिए पचास परसेंट रहेगा, पैंतालीस परसेंट तथा अनुसूचित जाति एस सी एस टी के लिए रहेगा, ठीक है। पिछड़ा वर्ग के लिए चालीस परसेंट तक यहाँ पे रहेगा, ठीक है।
तो 45, ठीक है, और 40% और 45% तक आपका कट ऑफ है। इतने से इतने कम नंबर आपको लेके नहीं आना है, ठीक है। अभ्यर्थी द्वारा आवेदन प्रस्तुत किए जाना है, ठीक है। दसवीं का आपके साथ मार्कशीट होना चाहिए, दसवीं का आपके पास सी एच होना चाहिए, ठीक है। आपके पास जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना चाहिए, ठीक है। किया गया ई डब्ल्यू, यदि ई डब्ल्यू से आप सर्टिफिकेट के अप्लाई कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें आपके पास होना चाहिए। आवेदन शुल्क की प्रक्रिया आपको बता दी कि आपको आपको Medicolozy Nursing Services से अपने फॉर्म को फिल करवाना है ताकि किसी भी प्रकार का कोई आपको एरर देखने को नहीं मिलना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ कि आप किसी भी प्रकार का कोई भी आप चीज़ें के साथ क्या करें कि खिलवाड़ ना करें, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का क्या होता है कि फॉर्म तो फिल हो जाता है पर वो एडमिट कार्ड रिलीज़ नहीं होता है क्योंकि उनका फॉर्म अच्छे से फिल नहीं हुआ होता है, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को मिनिमाइज़ करने के लिए आप एक ही काम कर सकते हो कि आप Medicolozy Nursing Services से कॉन्टेक्ट करके अपने फॉर्म को यहाँ पे फिल करवा सकते हो, ठीक है। अपने फ्रेंड सर्कल में अपने चाचा, मौसा, मौसी या किसी की भी बहन या बेटी है जो जो नर्सिंग करना चाहते हैं गवर्नमेंट कॉलेज से, तो बिल्कुल उनको ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और आप लोगों का भी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि आप लोग भी उनको समझाएं कि गवर्नमेंट कॉलेज से आप बीएससी नर्सिंग कीजिए, ठीक है। एग्ज़ाम का पैटर्न देख लीजिए कि इस प्रकार का आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। प्रवेश पत्र परीक्षा सारा ही चीज़ें आपको Medicolozy Nursing Services बता देंगे। बट हालांकि अभी चीज़ें क्या है कि आपको यहाँ पे पता लग गया है कि भाई आपका जो एग्ज़ाम है वो कब होगा, ठीक है। 4 से 5 दिसंबर को आपका एग्ज़ाम है, तब तक आप अच्छे से study कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए ही रहने वाली है, ठीक है। तो बिल्कुल study में अभी से लग जाइएगा, ठीक है। जो ऑनलाइन है और जो आपका फॉर्म का है, जैसे मैं बता दूं कि जो आपका फ़ोटो होगा, ठीक है, वो फ़ोटो आपका एक महीने पे के पुराना, ज़्यादा पुराना आपके पास नहीं होना चाहिए यदि आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा कैसे क्या करना है और अपनी लाइफ को कैसे एक सही ट्रैक पे लेके आना है। क्या प्राइवेट कॉलेज में पैसे देना है या गवर्नमेंट कॉलेज से कुछ चीज़ हासिल करके अपनी लाइफ को अच्छे से सेट करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप पे डिपेंड करती है, ठीक है। तो I hope आपको सारी चीज़ें मिल गई होगी। मैं यहाँ पे बात कर लूँ कि आपका एग्ज़ाम कहाँ का होगा, तो आपका एग्ज़ाम होगा भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, रतलाम, रीवा, सागर, सतना, उज्जैन। यहाँ पे आपका एग्ज़ाम देखने को मिलेगा। और मैंने किसी स्टूडेंट से बात किया था तो उन लोगों ने बताया था कि घर वाले हमको एग्ज़ाम देने नहीं पहुँचाते हैं, ठीक है। आप घर वालों को श्योरिटी दिखाइए कि हम लोग इस एग्ज़ाम में पास हो जाएंगे, ठीक है, तो तब जाके आपको एक घर वाले आपको एग्ज़ाम देने दिखाएंगे, ठीक है। उनको बताइए कि हम आपका पैसे बचा सकते हैं, आपकी सारी चीज़ें सोल्व कर सकते हैं, हमें गवर्नमेंट जॉब भी मिल सकता है, ठीक है। बहुत सारे बच्चों की मेंटालिटी रहती है कि हमें गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलेगा, बट इस प्रकार से आप गवर्नमेंट जॉब को ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो ये जो G N S T P N S T का आपके सामने क्या सिलेबस दिखागा, यूनिट वन दिखा रहा है, ठीक है। इसमें इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिल रही है, ठीक है। हिंदी में है बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। यूनिट टू है, ठीक है। तो ये चीज़ें और ये पीडीएफ आपको Medicolozy Nursing Services के WhatsApp group पे मिल जाएगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आपको इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और बिल्कुल आज ही से लग जाइए अपनी सरकारी नौकरी की चाहत में, ठीक है।
गवर्नमेंट जॉब है और गवर्नमेंट कॉलेज से बीएससी नर्सिंग करने को मिलता है, एक बेहतरीन लाइफ मिलती है, हॉस्टल लाइफ मिलती है, मस्त इंजॉयमेंट भी रहता है, हर एक चीज़ें आपको करने को मिलती है, ठीक है। तो I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई। फिर भी किसी भी स्टूडेंट्स को किसी भी प्रकार का कुछ भी डाउट्स लगता है तो Medicolozy Nursing Services आपको 24 फोर आवर्स सर्विसेज देते हैं कि भाई अपनी क्वारी को मिनिमाइज़ कीजिएगा, ठीक है। आगे कुछ भी अपडेट्स आएगा कि क्या है इसके रिगार्डिंग आपके आपको चीज़ें बता दिया जाएगा। Thank you so much guys, हम मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ। जब तक बने रहिए आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services पे। Thank you so much guys.